हाँ जी, मैं अभी जो बात करूंगा आप सभी बच्चों से वो करूंगा सेमेस्टर वन की बात। सेमेस्टर वन, और सेमेस्टर वन चाहे बच्चा bcom का हो चाहे बच्चा bcom ऑनर्स का हो, हमारे सेमेस्टर वन में अब टाइम भी एक बार देख लो कितने टाइम बचे हैं। अगर हम टाइम की बात करें तो हमारे पास सितंबर महीने में सिर्फ दस दिन है, अक्टूबर महीने में थर्टी वन डेज और नवंबर के मंथ में तीस दिन। टोटल मिला के देखा जाए तो सेवेंटी वन और मैं मोटा मोटी कह दूं सत्तर दिन है, बस सेवेंटी डेज हैं। और सेवेंटी डेज में ही आपको पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है। बहुत बच्चे तो अभी तक पढ़ना स्टार्ट भी नहीं करा है उन्होंने, बहुत सारे स्टूडेंट हैं। आपके सब्जेक्ट्स की मैं बात करूं तो पहला सब्जेक्ट जो कोर सब्जेक्ट है that is आपका सब्जेक्ट है एफ ए फाइनेंशियल अकाउंट। दूसरा कोर सब्जेक्ट है that is आपका बिजनेस लॉ। तीसरा कोर सब्जेक्ट है आपका that is आपका बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट, और ऑनर्स में है मैनेजमेंट एप्लीकेशन के नाम से। चौथा सब्जेक्ट आप सभी के पास हिंदी होगा। हिंदी है ना आपके पास? नहीं है तो क्या मिला है आपको? इंग्लिश, यानी हिंदी और इंग्लिश। और पांचवा सब्जेक्ट क्या मिला आपको? रंगमंच मिला या क्या मिला? कॉमर्स, या आपको finance for everyone, finance for everyone. छठा सब्जेक्ट क्या मिला आपको? ईवीएस। और सातवां सब्जेक्ट बताइए। नहीं, दो हिंदी है एक हिंदी है, एक है, तो आपका सातवां सब्जेक्ट कॉमर्स क्या? चलो एक और हिंदी ले लेते हैं। अब देखो जो आप सभी से मैंने पूछा तो अभी सब्जेक्ट्स भी हमें सही से याद नहीं है और पेपर देना है सत्तर, तो एक सब्जेक्ट को पढ़ने में कितने दिन लगेंगे हमें?
दस दिन। और अकाउंट्स आपने अगर सिंपल से ट्वेल्थ में बात करें तो तीन सौ पैंसठ दिन भी कम पड़ गए थे। और आप चीज़ों को दस दिन में कैसे ख़त्म करोगे? तो एक तो बहुत ज़्यादा हेक्टिंग है। तो आज की वीडियो में भैया आप पढ़ना चालू कर दो, बहुत कम समय बचा है। नहीं पढ़ोगे पछताओगे। मैं सभी का रेफरेंस बता देता हूँ। ये आपको बुक से पढ़ना है और प्लस टेन ईयर, ये आपको सीधा टेन ईयर पढ़ो। अब अब बुक का समय जा रहा है, जिसने बुक ले लिया है वो हेल्प ले। ये सीधा टेन ईयर से पढ़ो और बुक से रेफरेंस आंसर लिख सकते हो। ये सीधा टेन ईयर से पढ़ो। फाइनेंस फॉर एवरीवन, ये आप बुक भी ले सकते हो और प्लस टेन ईयर। ईवीएस को आप टेन ईयर से पढ़ो, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। और हिंदी भी आप टेन ईयर से पढ़ो और जो आप sol के स्टडी मटेरियल है हिंदी और इंग्लिश, वहाँ से आप हेल्प ले सकते हो। लगभग सभी सब्जेक्ट्स के टेन ईयर आ चुके हैं मार्केट में और टेन ईयर शिवदास का लेना है आपने, शिवदास का टेन ईयर। मैं आप सभी बच्चों को बता भी देता हूं नंबर, अगर जिनको आसपास मिल रहा हो तो ठीक है, नहीं तो सीधा कांटेक्ट कर सकते हैं। ग्रीस आहूजा, ग्रीस जी, आप सीधा कांटेक्ट कर सकते हैं seven zero triple one four seven six three zero, ये नंबर है वहाँ पे ग्रीस जी का, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप कांटेक्ट करके सीधा कोई भी टेन ईयर अपने घर पे डिलीवर करा सकते हैं। तो बाकी के जो थियोरेटिकल सब्जेक्ट है, देखो बर्डन हटाओ, पढ़ने का सही तरीका क्या है, सात सब्जेक्ट है दस दिन में तो एकदम होपलेस टाइप का लगेगा। आप हिंदी बहुत जल्दी खत्म कर सकते हो दो से तीन दिन में, ठीक है। तो हिंदी रीडिंग मार लो, क्योंकि एग्जाम में हिंदी में आपको क्या लिखना है, क्वेश्चन आंसर भी लिखने पड़ेंगे। वो रीडिंग मारना चालू करो, जो जैसे रात को टाइम मिलता है हिंदी निपटा दो। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट टेन ईयर से ढूंढ के करना चालू कर दो। तो मैं किस किस तरीके से कौन कौन से टॉपिक्स को पढ़ना है वो मैं सब बताऊंगा। आज मैं बात करूंगा आपका सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल अकाउंट के बारे में। अगर क्योंकि सबसे बड़ा सब्जेक्ट यही बनता है इसके अंदर, फाइनेंशियल अकाउंट। फाइनेंशियल अकाउंट और फाइनेंशियल अकाउंट को how to study, कैसे पढ़ना है वो चीजें भी समझ लीजिए। फाइनेंशियल अकाउंट की बात करें तो यूनिट वाइज अगर मैं इसको डिवाइड कर दूं तो unit number one, unit number one जो है ये सारा का सारा इलेवेंथ से रिलेटेड है और थ्योरी है।
इलेवेंथ से रिलेटेड और थ्योरी। मैं बोलूंगा इसको मत करिएगा अभी। मतलब एक पढ़ने का तरीका भी होता है कि भैया क्या टॉपिक हमें पढ़ना है। तो यूनिट नंबर वन सारा का सारा आपका इलेवेंथ से रिलेटेड है, इसको अभी मत पढ़िएगा, इसको लास्ट में हम आ, गिनती के दो से तीन दिन में भी कवर अप कर सकते हैं। वही जर्नल एंट्री, और एग्जाम में इसमें से आएगा भी नहीं, इसमें से एग्जाम में से थ्योरी आएगा, और थ्योरी वही आएगा आपका गोइंग कंसर्न, अजम्पशन, प्रिंसिपल, ये सारी चीजें हैं इसके अंदर। अब आ जाइए unit number two, sir that is unit number two के अंदर आपके दो चैप्टर हैं। Number one that is property plant and equipment, property plant and जिसको ए एस टेन भी कहते हैं। और मैं सिंपल बात बताऊं ना, ये डेप्रीशिएशन है, ये पागल बनाने वाली बात है, नाम बदल दिया गया है। जो इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था वो डेप्रीशिएशन, लेकिन हाँ उससे थोड़ा सा आगे एडवांस है। कुछ बच्चे का कहना है कि सर हमने अगर इलेवेंथ क्लास में पढ़ रखा है डेप्रीशिएशन तो चल जाएगा कि नहीं, उससे एडवांस है इसमें। और डेप्रीशिएशन चैप्टर हमेशा से मैंने देखा है कि बच्चों का फेवरेट चैप्टर तो नहीं रहा है, क्योंकि सब कुछ ठीक चलता है, जैसे ही प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन आता है बच्चा थोड़ा परेशान हो जाता है। दूसरा इसके अंदर है हमारा that is आपका इन्वेंट्री, इन्वेंट्री चैप्टर। तो मैं आप सभी स्टूडेंट को सलाह दूंगा इसको भी अभी स्टार्ट मत करिए। दो चैप्टर बड़े हैं, ये प्रैक्टिकल है, इसमें कोई थ्योरी नहीं है, पढ़ने हैं, लेकिन अभी स्टार्ट मत करिए। मैं नंबरिंग डाल दूंगा कि किस यूनिट में से किस चैप्टर को पहले स्टार्ट करना है। आगे आ जाइए यूनिट नंबर थ्री, इसके अंदर हमारा तीसरा चैप्टर है दैट इज फाइनल अकाउंट, और चौथा चैप्टर है that is NPO, non profit organisation. अब सर इस यूनिट को आप स्टार्ट कर सकते हैं, आप जब भी पढ़ना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अभी तक मैं I am sure बहुत लगभग सेवेंटी परसेंट स्टूडेंट अभी तक पढ़ना ही स्टार्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कल परसों मैंने एसआरसीसी में भी देखा बच्चों को, तो उनका नज़रिया ये था कि सर कितना आएगा हमारे सिलेबस में। तो जो भी मैंने ये सिलेबस लिखा है ना आपका, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, तो इसमें पार्ट वाइज नहीं आएंगे कि सेमेस्टर वन में कुछ, सेमेस्टर टू में, सेमेस्टर टू में अलग सब्जेक्ट है, corporate account, company law, HRM, ये सारे अलग सब्जेक्ट ही हो जाएंगे, तो आपको पूरा पूरा बुक ही आने वाला है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। हाँ, इसमें पहले नंबर वन पे अगर मेरे को कोई बोलेगा तो मैं ये स्टार्ट करूंगा, इलेवेंथ वाला फाइनल अकाउंट है और समझ में भी आ जाता है, और लेकिन इसमें एडजस्टमेंट इलेवेंथ क्लास से एडवांस है।
जैसे sales on approval basis, notional rent है आपका, capital expenditure treated as a revenue expenditure या कॉमन डेट, तो पहले नहीं थे लेकिन इसके अंदर एक्स्ट्रा पॉइंट आएंगे, तो आपको पढ़ने हैं सारे एडजस्टमेंट, ठीक है। तो ये है हमारा फाइनेंशियल अकाउंट, फाइनल अकाउंट पहले नंबर पे। अब इसके बाद जैसे ही फाइनल अकाउंट करेंगे नंबर दो पे आप इसको कर लें। सर अब यूनिट नंबर थ्री के बाद आ जाते हैं यूनिट नंबर फोर पे। स्ट्रेटेजी से चलेंगे कोई दिक्कत नहीं आएगा। ब्रांच अकाउंट चैप्टर तीन के बाद पांच, चार, पांच, छह, डिपार्टमेंटल, और सेवन चैप्टर बनता है आपका लीज। तो अगर इस यूनिट की बात करें तो जैसे दूसरे नंबर पे आपने इन्वेंट्री किया तो अब डेप्रिसिएशन मत करने लग जाइए, अब आप ब्रांच कर लीजिए तीसरे नंबर पे। चौथे नंबर पे आप डेप्रिसिएशन पिक करिए, क्योंकि ना एक सिलेक्शन भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है किसी सब्जेक्ट को खत्म करने में कि हम किस सीक्वेंस में क्या पढ़ रहे हैं। अब बच्चे क्या करेंगे, यूनिट वन इलेवंथ वाला जर्नल वर्नल करके चले जाएगा, पेपर में कुछ भी नहीं आएगा उसमें से, क्योंकि स्टार्टिंग में तो बच्चे सोचेंगे ना कि स्टार्टिंग से पढ़नी है, और बुक भी बहुत मोटी बना रखी है आपको, तो अब स्मार्ट प्रैक्टिस करना पड़ेगा आपको। अब आ जाते हैं unit number five. Unit number five आपका कंप्यूटर है, जो फुल्ली थियोरेटिकल सब्जेक्ट है, इसको भी आप लास्ट में लेंगे। तो मैं नंबरिंग को अगर फिर से मैं रिपीट करूं आपके सामने, तो भैया पहले नंबर पे आपको फाइनल अकाउंट, दूसरे नंबर पे इन्वेंट्री, तीसरे नंबर पे ब्रांच, चौथे नंबर पे प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, पांचवें नंबर पे आप लीज करिएगा, जो सीक्वेंस मैं बता रहा हूं। लीज के बाद फिर आप छठे नंबर पे डिपार्टमेंटल पढ़िए, छठे के बाद सातवें नंबर पे आप पढ़िए कंप्यूटर। ये थ्योरेटिकल है, लास्ट में भी पढ़ सकते हैं, बाकी लास्ट में आप इस चैप्टर को उठा लेंगे, ठीक है ना। हर एक यूनिट जो है इसमें से ये वाला जो यूनिट नंबर हमारा टू है, ये ज्यादा, सॉरी ये जो फोर है ये थोड़े से ज्यादा मार्क्स के आते हैं, यानी पच्चीस का है, और ये सारे पंद्रह पंद्रह ऐसे डिसाइडेड है, पंद्रह बीस बीस नंबर के, बीस बीस नंबर के हर यूनिट होता है, लेकिन इसको पंद्रह और इसको पच्चीस कर दिया गया है। इसके साथ साथ आपको कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स भी पढ़ना पड़ेगा, जैसे कि ए एस नाइन, जैसे कि ए एस ट्वेंटी सिक्स, जैसे कि ए एस वन, जैसे कि ए एस टू, ये कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं जो कि आपके सिलेबस का पार्ट है और बच्चों को ये मिलता नहीं और इसमें से क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स तो मैं सेपरेट सेपरेट वीडियो बना के कराऊंगा। तो ये था कुछ आपका पढ़ने का तरीका। आप कैसे भी पढ़ रहे हो, आप चाहे मतलब कि कोई भी मोड हो आपका पढ़ने का, आप ऑनलाइन पढ़ रहे हो या किसी से हेल्प ले रहे हो, कैसे भी पढ़ रहे हो, तो मेरा यही कहना है कि भैया सीक्वेंस यही रखिएगा, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से मैं देखता आ रहा हूं बच्चों को। आपका ये तीसरी बार, मतलब दो बच्चे तो निकल गए यहाँ पे जो एनईपी पढ़ के चले गए इसको सेमेस्टर वन को, तीसरी बार पढ़ रहे हो तो पेपर कैसे है, अटेम्प्ट कैसे। सेमेस्टर वन में देखा ये जाता है कि 90% की बात कर रहा हूं मैं, 90% बच्चा ऐसा होता है जो कि du कॉलेज का किस तरीके से पढ़ाने का तरीका समझने में उसको समय निकल जाता है फर्स्ट सेमेस्टर तो। कि अभी देखो आपके पास बुक भी आया, फिर सेंटर पड़ गया, बुक आया तो भाई अब सेंटर पड़ गया, अब सेंटर में जाएंगे, इसके बाद फिर आपके इंटरनल आ जाएंगे, फिर इंटरनल में उलझ जाओगे। पढ़ने का टाइम आपको इन्हीं बीच में से ढूंढ ढूंढ के निकालना होगा। ऐसा मत समझना कि तसल्ली से पढ़ा जाएगा, यहाँ कोई तसल्ली नहीं होगा आपका। अब इंटरनल के डेट्स आ जाएंगे कुछ दिनों में, और रेगुलर कॉलेज में इनफैक्ट इंटरनल स्टार्ट भी हो गए बहुत बच्चों के। तो इंटरनल के अंदर अब एग्जाम के अंदर मैं जो कौन से चैप्टर कितने नंबर का आएगा, कौन सा चैप्टर में क्या चॉइस रहेगा, मैं अगली वीडियो में इसके बारे में बता दूंगा आपको। अभी फिलहाल मैंने बता दिया ये ये चॉइस आएगा, तो पता है आप क्या करोगे, आप ना चॉइस वाला ही चैप्टर पढ़ के चले जाओगे, बाकी को क्या करोगे छोड़ दोगे। और जिससे क्या होगा, एग्जामिनर का अगर दिमाग खराब हुआ तो उसने जो आपने छोड़ा है उसी में से आ जाएगा, फिर दिक्कत हो जाएगी। लास्ट में बताऊंगा कि ये चैप्टर अच्छे से करना और इस चैप्टर को थोड़ा कम भी करा तो चल जाएगा, अभी नहीं बताऊंगा वो बात मैं। तो ये था हमारा फाइनेंशियल अकाउंट का पूरा का पूरा किस तरीके से हमें पढ़ना है, नहीं पढ़ना है। मैंने बच्चों को बता रखा है कि भैया हमारे पास भी क्लासेस चलती हैं और क्लासेस जो रहती है वो लाइव क्लास है और प्लस डाउट का है आपका, प्लस आपका पीडीएफ नोट्स है, जो भी नोट्स होते हैं पीडीएफ, और ये सारी क्लासेस हमारे पास अवेलेबल है, जो कि आपको अभी गणेश चतुर्थी पे थ्री डबल नाइन में आपको पूरा कोर्स मिल जाता है और उसे पूरा कंप्लीट भी कर सकते हो। चार सौ रुपये में पूरा का पूरा आप इसको कंप्लीट कर पाओगे। सिर्फ ये आज ये कल के लिए रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। टाइम बिल्कुल।